हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल GS CAPSULE में। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है हम अपने इस चैनल के माध्यम से upsssc, UPSSSC के लिए वन लाइनर्स की फॉर्म में Daily Current Affairs आपको प्रोवाइड कराते हैं और वीकेंड पर मैं इसका फ्री पीडीएफ आपको अपने टेलीग्राम पे प्रोवाइड कराता हूं। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे रेगुलर करंट अफेयर्स के लिए आप सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके अलावा जो लोग जूनियर असिस्टेंट वगैरह की तैयारी करते हैं या और किसी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए भी मैं रेगुलरली स्टडी मटेरियल अपने चैनल पर डालता हूं, तो आप जाकर वो मेरी प्लेलिस्ट में देख सकते हैं और अगर आपको पसंद आता है तो आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला, गोवा मुफ्त इन विट्रो फर्टिलाइजेशन उपचार की पेशकश करने वाला पहला भारतीय राज्य बन गया है। तो देखिए आईवीएफ आप सभी ने सुना होगा, जो माँ बनना आप कह सकते हैं किसी भी एक स्त्री का या महिला का सपना होता है, लेकिन कुछ कारणों से कुछ महिलाएं जो होती हैं वो इस खुशी से वंचित रह जाती हैं। तो इसके लिए आपका आईवीएफ टेक्नोलॉजी अपनाई जाती है या इन विट्रो फर्टिलाइजेशन अपनाया जाता है। लेकिन एक्चुअल में देखिए ये जो प्रोसेस है काफ़ी महंगा है, लगभग 2 से 3 लाख रुपए का इसमें खर्चा आता है। तो और हर स्त्री आपको पता है जो इंडिया में आर्थिक स्थिति है वो कुछ इतनी मजबूत नहीं है, तो हर स्त्री इस तरीके का खर्चा नहीं कर पाती। इसके लिए गोवा सरकार ने एक बहुत शानदार स्टेप लिया है और इसके लिए मुफ्त आईवीएफ उपचार की पेशकश करने वाला वो पहला राज्य बन गया है। तो प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे देखते हैं, सहायक प्रजनन प्रौद्योगिकी, इसको देखिए बोला जाता है एआरटी, मतलब असिस्टेंट असिस्टेंट रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी, और इसके अलावा अंतर गर्भाशयी गर्भाधान यानी आईयूआई। तो आईयूआई का मतलब क्या हुआ आपका, इंट्रा यूटेराइन इंसेमिनेशन, ठीक है। आईयूआई और एआरटी मैं आपको बता चुका हूं, असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी के साथ इस सेवा का उद्घाटन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ने बम्बोलिम में गोवा मेडिकल कॉलेज में किया है। तो देखिए काफी अच्छा एक इनिशिएटिव है। तो जो महिलाएं इस सुख से वंचित रह जाती हैं उनके लिए काफी एक अच्छा ये इनिशिएटिव है और ये कहीं ना कहीं मील का पत्थर जरूर इसमें साबित होगा। अब बात करते हैं देखिए गोवा की। गोवा के बारे में कुछ फैक्ट्स मैंने नीचे एक दो डाले हैं। गोवा का गठन, देखिए गोवा को वैसे तो आपको पता है गोवा जो था वो पुर्तगालियों के अधीन था। अगर मैं आपको बताऊं 1498 में वास्को दा गामा भारत आते हैं कालीकट के तट पर। उसके बाद जो वेस्टर्न कोस्ट है आपका दादरा नगर हवेली, ठीक है, दमन दीव, गोवा, ये सब पुर्तगालियों के इंपॉर्टेंट ट्रेड सेंटर भारत में बन जाते हैं। तो 1510 में, ठीक है, एक पुर्तगाली गवर्नर होता है अल्फोंसो डी अल्बुकर्क, वो 1510 में बीजापुर के सुल्तान से गोवा को जीत लेता है। तो सबसे पहले हमें याद रखना है 1510 में बीजापुर के सुल्तान से गोवा को किसने जीता, तो एक गवर्नर थे अल्फोंसो डी अल्बुकर्क। देखिए आप कंफ्यूज कहां पर होंगे, जब प्रश्न ये पूछता है तो वो क्या करता है, जो पुर्तगाली पहले गवर्नर हैं फ्रांसिस्को डी अल्मीडा, उनको ऑप्शन में दे देता है, तो बच्चे काफी कंफ्यूज हो जाते हैं। देखिए जो फ्रांसिस्को डी अल्मीडा था वो पहला पुर्तगाली गवर्नर था, लेकिन जो गोवा जीता था बीजापुर के सुल्तान से 1510 में, वो जीता था अल्फोंसो डी अल्बुकर्क ने, इसको याद रखिएगा। और 1961 में, ठीक है, उसके बाद भारत आजाद हो जाता है 1947 में। 1961 में गोवा है उसको एक स्टेट के रूप में भारत में मिला लिया जाता है, लेकिन तब तक इसे देखिए फुल फ्लेज्ड स्टेट का दर्जा नहीं मिलता, पूर्ण राज्य का दर्जा नहीं मिलता। पूर्ण राज्य का दर्जा इसको मिलेगा 30 मई 1987 को। अभी दो महीने पहले ही ये इसका स्टेटहुड यानी इसने अपना स्थापना दिवस मनाया है। तो याद रखिएगा 1961 में पुर्तगालियों से हमने अपने देश में मिला लिया था, लेकिन इसको जो फुल स्टेट का दर्जा दिया गया है वो उन्नीस सौ सत्तासी में दिया गया है। बात करें राजधानी क्या है, पणजी है। भारत का एरिया के हिसाब से सबसे छोटा राज्य है गोवा, इसको भी याद रखिएगा। मुख्यमंत्री कौन है, प्रमोद सावंत जी हैं। बात करें अगर आप गोवा की, गोवा लगातार न्यूज में बना हुआ है। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट तो पहला ही फैक्ट है, भारत का एकमात्र राज्य जहां पर समान नागरिक संहिता जो हमारे संविधान के अनुच्छेद 44 के अंतर्गत है, जो कि राज्य के नीति निदेशक तत्वों का भाग है, एकमात्र राज्य है गोवा जहां पर यह लागू है अभी तक। बात करें दूसरा, जो सैंतीसवें हमारे राष्ट्रीय खेल हैं, नेशनल गेम्स हैं, वो आपके गोवा में ही इस साल आयोजित किए जाएंगे और उसका शुभंकर का नाम मैं आपको बता चुका हूं, शुभंकर का नाम जरूर याद रखिएगा राष्ट्रीय खेलों के, मोगा। एक फैक्ट आपका ये हो गया। इसके अलावा अगर बात करें अभी आई थिंक जुलाई में, जुलाई में ही गोवा में जी ट्वेंटी की एनर्जी ट्रांजिशन वर्किंग ग्रुप की बैठक भी आयोजित की गई थी। तो ये सारे इस वजह से गोवा लगातार चर्चाओं में था। आगे चलते हैं। सरकार लखपति दीदी योजना के तहत, तो अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने दो काफी इंपॉर्टेंट योजनाओं की बात की है 15 अगस्त में अपनी स्पीच में। एक तो थी विश्वकर्मा योजना जो हमने कल कवर की थी, और एक आपकी है लखपति दीदी योजना के तहत 2 करोड़ महिलाओं के लिए कौशल विकास प्रशिक्षण, यानी जो ग्रामीण महिलाएं हैं जो स्किल जिनमें इतना नहीं है तो उनके लिए कौशल विकास को प्रमोट करने के लिए, ताकि वो स्वावलंबी बन सकें, इंडिपेंडेंट बन सकें और अपनी जो डिसीजन मेकिंग एबिलिटी है उसको बढ़ा सकें, उसके लिए कौशल विकास प्रशिक्षण योजना बना रही है, जिसका उद्देश्य उन्हें सूक्ष्म उद्यम शुरू करने के लिए प्रोत्साहित करना है। तो देखिए अगर मैं सबसे अच्छा आपको एक एग्जांपल बताऊं, मेरी ही एक मौसी जी हैं तो वो इसमें काफी काम करती थी। यहाँ पर एक बैंक है, ग्रामीण बैंक, वो गांव में इस तरीके के कार्यक्रम चलाता है जो स्वयं सहायता समूह होते हैं उससे संबंधित, उन्हें सिलाई वगैरह सिखाती थी हमारी मौसी जी। तो उससे उनका क्या होता था, जब वो सिलाई वगैरह सीख जाती थी तो एटलीस्ट अपने गांव के लेवल पर वो थोड़े-थोड़े कपड़े वगैरह या फिर आसपास के जो लोग हैं उनके कपड़े वगैरह सिलना वो शुरू कर देती हैं, जिससे उनकी थोड़ी बहुत इनकम हो जाती है जो आपके घर में हेल्प करती है। ठीक है, इसकी वजह से जो ट्रेनर होता है, जो मेरी मौसी जी थी, उसको भी बैंक पैसा देता है, तो उनके लिए भी काफ़ी अच्छा है, और जो ग्रामीण लोग इसको सीखते हैं उनके लिए भी काफ़ी अच्छा है। तो इसी तरह लखपति दीदी योजना में ट्रेनर आपको ट्रेनिंग वगैरह कराएंगे तो ट्रेनरों की भी इनकम बढ़ेगी और कहीं ना कहीं जो गाँव की महिलाएं हैं उनको भी इसमें काफ़ी हेल्प मिलेगी। ठीक है, आगे चलते हैं। और विश्वकर्मा योजना मैं आपको बता चुका था, जो नाई हैं, जो धोबी हैं, उनको स्किल करने के लिए, उसके लिए विश्वकर्मा योजना सरकार लाएगी और उसको मंजूरी भी कल मिल गई है।
अनवारुल हक काकर ने नकदी संकट से जूझ रहे देश को चलाने और अगले आम चुनाव के लिए एक तटस्थ राजनीतिक व्यवस्था का नेतृत्व करने के लिए पाकिस्तान के कार्यवाहक प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है। तो याद रखिएगा, सीधे ही आपसे पूछेगा कि हाल ही में पाकिस्तान के कार्यवाहक प्रधानमंत्री कौन चुने गए हैं, तो अनवारुल हक काकर। इसके अलावा देखिए कुछ और नवनियुक्त प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति जो और देशों में चर्चा में रहे उनकी बात करते हैं। पहला, ग्रीस के प्रधानमंत्री क्यारिकॉस मित्सोटाकिस, ये इनका दूसरा काल है, यानी इनको पुनर्नियुक्ति मिली है। दूसरा, फिनलैंड के प्रधानमंत्री पेटेरी ऑर्पो, और इन्होंने किसकी जगह ली है? सना मैरिन की। ये काफी इंपॉर्टेंट है। लाटविया, एक तो क्यों, और हाँ बात करें फिनलैंड की कैपिटल क्या है, फिनलैंड की कैपिटल है हेलसिंकी। और ग्रीस की कैपिटल क्या है, ग्रीस की कैपिटल है एथेंस, क्योंकि कैपिटल वगैरह पूछता रहता है। अब बात करते हैं लाटविया की। तो लाटविया सबसे पहले इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि ये बाल्टिक देश है, तीन टोटल बाल्टिक देश हैं, एस्टोनिया, लाटविया और लिथुआनिया। और बात करें एडगर्स रिंकेविस की, तो इन्होंने देखिए कहा था, इन्होंने पब्लिकली एक्सेप्ट किया था कि वो समलैंगिक हैं, होमोसेक्सुअल हैं। तो ठीक है, आपसे पूछ सकता है कि समलैंगिक राष्ट्रपति कौन बने हैं हाल ही में, तो लाटविया के एडगर्स रिंकेविक्स। इसके अलावा तुर्की के राष्ट्रपति, इनको पुनः निर्वाचित किया गया है, रेसेप तैयब एर्दोगन। और बात करें तुर्की की कैपिटल क्या है, तुर्की की कैपिटल है अंकारा। नाइजीरिया के राष्ट्रपति, नाइजीरिया के राष्ट्रपति किसको चुना गया है, बोला अहमद टिनुबू जी को। देखिए अफ्रीका के भी लगातार पूछता रहता है, इसलिए इसको ध्यान से पढ़िएगा। बात करें नाइजीरिया की कैपिटल की, तो यह है Abuja, A B U J A, Abuja. बात करें परुग्वे की, तो परुग्वे के राष्ट्रपति कौन बने हैं, सैंटियागो पेना। इसको भी याद रखिएगा, परुग्वे आपको पता होगा साउथ अमेरिका या दक्षिणी अमेरिका का एक देश है। बात करें परुग्वे की कैपिटल क्या है, परुग्वे की कैपिटल है एसनसियन, ठीक है, एसनसियन इसकी कैपिटल है। और परुग्वे की तरह ही एक देश है उरुग्वे, ठीक है। तो उरुग्वे क्यों न्यूज में था बता देता हूं, इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी अंडर ट्वेंटी फीफा का फुटबॉल वर्ल्ड कप हुआ था अंडर ट्वेंटी, उसको उरुग्वे ने जीता है इटली को हराकर, ठीक है, याद रखिएगा। परुग्वे अलग है लेकिन उरुग्वे मैंने बता दिया इसी की तरह है। उरुग्वे ने इस बार फीफा का अंडर ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता है, याद रखिएगा। आगे चलते हैं। स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर कुल नौ सौ चौवन पुलिस कर्मियों को पुलिस मेडल से सम्मानित किया गया है। इसके अलावा हमने कल क्या देखा था, द्रौपदी मुर्मू ने कुल छिहत्तर वीरता पुरस्कारों की घोषणा की थी, तो छिहत्तर और पुलिस कर्मियों के मेडल पूछे तो नौ सौ चौवन, दोनों हमें याद रखने हैं। अगला, इंग्लैंड के तेज गेंदबाज स्टीवन फिन ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। तो आपसे सीधे पूछेगा कि हाल ही में स्टीफन फिन ने क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है, कौन से देश से संबंधित है? इंग्लैंड से संबंधित है। इसके अलावा इंग्लैंड के एक और अभी फास्ट बॉलर बहुत चर्चा में रहे थे, स्टुअर्ट ब्रॉड। स्टुअर्ट ब्रॉड ने भी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है। मोस्टली वो टेस्ट मैचेस ही खेलते थे और उनके नाम एक काफी इंपॉर्टेंट उपलब्धि है। बहुत कम दुनिया में फास्ट बॉलर हैं जिन्होंने छह सौ से ज्यादा विकेट लिए हैं, मात्र दो ही हैं। एक है उन्हीं के हमवतन जेम्स एंडरसन और दूसरे बने थे स्टुअर्ट ब्रॉड, जिन्होंने फास्ट बॉलर के रूप में टेस्ट क्रिकेट में 600 से ज्यादा विकेट लिए हैं। इसके अलावा एक और बहुत इंपॉर्टेंट उपलब्धि उनके नाम हुई थी, उन्होंने अपने करियर की आखिरी गेंद पर खेलते हुए छक्का मारा था और अपने करियर की आखिरी गेंद पर विकेट लेने वाले वो पहले बॉलर बन गए थे जिन्होंने आखिरी बॉल पर छक्का मारा और आखिरी गेंद पर विकेट लिया, तो इस वजह से वो चर्चा में थे। इंग्लैंड के हरफन मौला खिलाड़ी क्रिस वोक्स को जुलाई 2023 के लिए आईसीसी पुरुष महिला खिलाड़ी, सॉरी, पुरुष खिलाड़ी ऑफ द मंथ चुना गया है। तो इसको याद रखिएगा, क्रिस वोक्स भी इंग्लैंड के ही हैं और ये भी चर्चा में है। इनको प्लेयर ऑफ द मंथ चुना गया है जुलाई 2023 के लिए। इसके अलावा फीमेल की अगर बात करें तो वो कौन चुनी गई है? ऑस्ट्रेलिया की एशले गार्डनर। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया की एशले गार्डनर लगातार कई महीनों में ICC player of the month award हासिल करने वाले पहले ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर बनकर एक ऐतिहासिक उपलब्धि इन्होंने हासिल की है। एक बहुत शानदार ऑफ ब्रेक बॉलर हैं और ऑलराउंडर हैं, बहुत अच्छी। ठीक है, अगर आप इनका खेल देखेंगे तो बहुत शानदार खेलती हैं। तो इनको लगातार देखिए पिछले कई महीनों में प्लेयर ऑफ द मंथ चुना गया है और इसलिए लगातार चर्चा में है। ये काफी इंपॉर्टेंट देखिए एक अवार्ड से संबंधित न्यूज है। भारत अमेरिकी अर्थशास्त्री राज चेट्टी और जीव विज्ञानी माइकल स्प्रिंगर को अपने अपने क्षेत्र में, तो ये इकोनॉमिस्ट हैं और ये बायोलॉजिस्ट हैं माइकल स्प्रिंगर, अपने अपने क्षेत्र में अभूतपूर्व काम के लिए हार्वर्ड यूनिवर्सिटी का जॉर्ज लेडली पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो आपसे देखिए इंडिया वाला तो जरूर याद रखिएगा, राज चेट्टी जी को हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के जॉर्ज लेडली पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। आगे इसके अलावा एक काफी इंपॉर्टेंट अवार्ड इंडिया में कौन सा चर्चा में था? लोकमान्य तिलक पुरस्कार भी किसको दिया गया है? माननीय नरेंद्र मोदी जी को दिया गया है। इसके अलावा महाराष्ट्र सरकार का पहला उद्योग रत्न पुरस्कार किसको दिया गया है? रतन टाटा जी को दिया गया है। तो ये दो काफी ज्यादा अभी चर्चा में थे। अगला सीएसआईआर यानी council for scientific and industrial research के राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान यानी national botanical research institute NBRI ने राष्ट्रीय फूल कमल की एक असाधारण किस्म नमो 108 लॉन्च की। तो देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। आपसे सीधे पूछेगा कि हाल ही में चर्चा में रहा नमो 108 क्या है, तो नमो 108 एक कमल की असाधारण किस्म है जिसमें 108 पत्तियां हैं। अना, इसका अनावरण लखनऊ में एनबीआरआई के सप्ताह भर चलने वाले one week one lab programme है। तो एनबीआरआई का लखनऊ में वन वीक वन लैब का एक प्रोग्राम चल रहा है जो हफ्ते भर चलेगा, उसके दौरान इसका अनावरण किया गया। इसमें सीएसआईआर के महानिदेशक एन कलाई सेल्वी, इनका पूरा नाम है नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी, अभी बताऊंगा क्यों इंपॉर्टेंट है, इन्होंने इस समारोह का नेतृत्व किया। अब बात करते हैं सीएसआईआर के बारे में, पूछता रहता है। सबसे पहले सीएसआईआर की स्थापना कब की गई है? सीएसआईआर की स्थापना 1942 में की गई है। कौन से मंत्रालय के अंतर्गत आता है? ये आता है department of science and technology, विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय। एक बहुत इंपॉर्टेंट अवार्ड इसकी कमेटी के द्वारा दिया जाता है, नाम है शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार, जो कि साइंस और टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में अभूतपूर्व कार्य करने वाले वैज्ञानिकों या फिर रिसर्चर्स को दिया जाता है। अब बात करते हैं एन कलाई सेल्वी क्यों बहुत इंपॉर्टेंट है। सीएसआईआर के 1942 से लेकर आज तक के इतिहास में नल्लाथम्बी कलाई सेल्वी इसकी पहली महिला डायरेक्टर जनरल बनी थी। याद रखिएगा, पहली महिला महानिदेशक बनी थी एन कलाई सेल्वी, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो यही सारे फैक्ट्स इनसे चर्चा में थे। ये जरूर याद रखिएगा, नमो किसकी किस्म है? राष्ट्र फूल कमल की एक किस्म है। सरकार ने शहरों में ई बसों की सेवा को बढ़ाने के लिए पीएम ई बस सेवा को मंजूरी दे दी है, यानी प्राइम मिनिस्टर जो इलेक्ट्रिक बस सेवा है उसको मंजूरी दे दी है। अगर बात करें इससे फायदा क्या होगा, आपको पता है अर्बन ट्रांसपोर्ट वगैरह हमारे यहाँ बहुत ज्यादा पॉल्यूशन करता है, इसलिए जो एयर क्वालिटी रिपोर्ट्स आती हैं कई सारी, उसमें भारत के कई सारे शहर प्रदूषित शहरों की श्रेणी में रहते हैं। नई दिल्ली हो और भी बहुत, मुंबई हो, जो हमारे बड़े बड़े बहुत मेट्रोपॉलिटन सिटीज हैं, सारे बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेड रहते हैं। तो इन्होंने एक ई बस सेवा जिसमें लगभग दस हज़ार इलेक्ट्रिक बस चलाई जाएंगी शुरुआत में लगभग एक सौ उनहत्तर शहरों में। उन्होंने कहा कि यह योजना तीन लाख या उससे अधिक जनसंख्या वाले शहरों में लागू होगी। जहां पर पॉपुलेशन ज्यादा है वहां पर आपको पता है लोग कम्यूट बहुत करते हैं, इधर से उधर काफी जाते हैं, इसकी वजह से पॉल्यूशन होता है, क्योंकि वो अपना पर्सनल व्हीकल यूज करते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ पब्लिक ट्रांसपोर्ट उतना अच्छा नहीं है। तो इससे क्या फायदा होगा, जब आपकी बसें बढ़ेंगी तो जो लोग हैं, इलेक्ट्रिक बसें हैं, क्योंकि ये एयर कंडीशनड बसें होती हैं, इसमें क्या होगा, लोगों को आप कहते हैं सफर करने में आसानी होगी, लोग पसंद करेंगे पब्लिक ट्रांसपोर्ट से जाना, जिससे सड़कों से जो पर्सनल व्हीकल्स हैं वो कम होंगे और आपका पॉल्यूशन कम होगा। तो कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं ग्रीन इकोनॉमी को ये बढ़ावा देगा या ग्रीन ट्रांसपोर्ट को ये बढ़ावा देगा, पर्यावरण अनुकूल ट्रांसपोर्ट इससे होगा। तो या पीएम ई बस सेवा याद रखिएगा, एक सौ उनहत्तर शहरों में स्टार्ट की जाएगी, दस हजार बसें शुरू में चलाई जाएंगी, तीन लाख से ज्यादा आबादी जिन शहरों में है वहां पर यह सरकार लागू करेगी। ठीक है, आगे चलते हैं। ये भी काफी देखिए इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू पश्चिम बंगाल के एक दिन के दौरे पर जाएंगी और आज ही यहां पर जा रही हैं। राष्ट्रपति अपनी यात्रा के दौरान कोलकाता के राजभवन में ब्रह्मकुमारीज द्वारा आयोजित नशा मुक्त भारत अभियान के तहत मेरा बंगाल व्यसन मुक्त बंगाल अभियान का शुभारंभ करेंगी। तो आपसे सीधे पूछ सकता है कि हाल ही में मेरा बंगाल व्यसन मुक्त बंगाल अभियान किसने शुरू किया, तो आपको मध्य प्रदेश की हो सकता है, सॉरी वेस्ट बंगाल की हो सकता है मुख्यमंत्री का नाम दे दे ममता बनर्जी जी का, लेकिन इनके द्वारा नहीं, ये राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू इसका अनावरण इनॉग्रेशन करेंगे। इसके अलावा देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मैंने कल पूरा डिटेल में बता दिया था। राष्ट्रपति Garden Reach Ship Builders Engineers Limited में भारतीय नौसेना की परियोजना सेवनटीन ए के छठे जहाज विंध्यागिरी के शुभारंभ समारोह में भी भाग लेंगी। तो ये एक स्टील्थ फ्राइगेट है और मैंने आपको बताया था इसका नाम कर्नाटक की एक पहाड़ी के नाम पर रखा गया है। तो ये कहीं ना कहीं भारतीय नौसेना की मारक क्षमता में काफी वृद्धि करेगा, क्योंकि इसमें बहुत सारे एडवांस फीचर्स हैं, इसमें कई सेंसर्स लगे हुए हैं, इसकी मारक क्षमता को बढ़ाया गया है। तो इसलिए काफी ना कहीं ना कहीं जो हमारी कोस्टल सिक्योरिटी है, समुद्र तटीय सुरक्षा है, उसको मजबूत करेगा।
अगला, ये तो देखिए पक्का प्रश्न अगर बनना होगा जरूर बनेगा आपसे, क्योंकि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने अपना ही रिकॉर्ड तोड़ दिया है। लद्दाख में विश्व की सबसे ऊंची सड़क बनाकर कीर्तिमान कायम कर चुके सीमा सड़क संगठन यानी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के कर्मयोगी एक और उपलब्धि हासिल करने की तैयारी में है। अब बीआरओ पूर्वी लद्दाख में चीन से लगती लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल यानी वास्तविक नियंत्रण रेखा से मात्र तीन किलोमीटर दूर 19,400 फीट की ऊंचाई पर लिकारू मिगला फुकचे सड़क बनाकर अपना ही विश्व रिकॉर्ड तोड़ेगा। इससे पहले आपने सुना होगा उमलिंग ला में 19,024 किलोमीटर की सॉरी मीटर की हाइट पर बीआरओ ने सड़क बनाई थी, जो नीचे लिखा हुआ है। इसके पहले संगठन लद्दाख के ही उमलिंग ला में 19,024 फीट पर विश्व की सबसे ऊंची मोटरेबल सड़क बना चुका है और अपना ही रिकॉर्ड अब तोड़ने जा रहा है। 19,400 फीट, ये लगभग उमलिंग ला से 376 फीट ऊंची होगी। तो आपको सीधे पूछेगा कि हाल ही में सबसे ऊंची सड़क का निर्माण कहां पर हो रहा है, तो लद्दाख में हो रहा है। क्या नाम है? लिकारू मिगला फुकचे सड़क। और देखिए लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल से मात्र तीन किलोमीटर दूर है, तो कहीं ना कहीं भारत की ये सामरिक क्षमता में भी वृद्धि करेगा। चार दिन का यूथ ट्वेंटी सम्मेलन आज से उत्तर प्रदेश के वाराणसी में शुरू हो रहा है। यूपी का है इसलिए हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट है। भारत की अध्यक्षता में यह सम्मेलन युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय द्वारा आयोजित किया जा रहा है। और इसके अलावा देखिए एक और बहुत इंपॉर्टेंट सम्मेलन चल रहा है, पहला वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन विश्व स्वास्थ्य संगठन का ट्रेडिशनल मेडिसिन पर शिखर सम्मेलन गुजरात के गांधीनगर में स्टार्ट हुआ है। वो पहला सम्मेलन है, उसको जरूर याद रखिएगा, ट्रेडिशनल मेडिसिन पर, पारंपरिक आपका दवाइयों पर। और उसमें आपने देखा होगा डब्ल्यू एच ओ के डायरेक्टर जनरल जो टेड्रोस घेब्रेयेसस हैं वो भी कल आए थे और डांडिया वगैरह खेलते हुए उनका काफी ज्यादा फोटो वायरल भी हुआ था, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको जरूर याद रखिएगा। अगला, अब देखते हैं कुछ क्वेश्चन आंसर। हाल ही में ग्रेफीन ऑरोरा प्रोग्राम, ये हमने कल देखा था, किस मंत्रालय के सहयोग से लॉन्च किया गया है? तो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड आईटी मंत्रालय। इसको मैंने बताया था कौन क्रियान्वित करेगा, केरल की जो डिजिटल यूनिवर्सिटी है वहां पर यह लॉन्च किया गया था। हरियाणा के डी, नए डीजीपी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो शत्रुजीत सिंह कपूर को। राष्ट्रपति ने सतहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर कितने वीरता पुरस्कारों को स्वीकृति दी है? मैंने आपको ऊपर बता दिया छिहत्तर, और हमने वो भी देख लिया है कितने पुलिस मेडल्स दिए जाएंगे, वो मैंने आपको ऊपर बता दिया। इस बार स्वतंत्रता दिवस की थीम क्या रही? नेशन फर्स्ट ऑलवेज फर्स्ट, यानी देश पहले हमेशा पहले। नेहरू मेमोरियल संग्रहालय और पुस्तकालय का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? पीएम संग्रहालय और पुस्तकालय। हाल ही में भारत के किस संस्थान के वैज्ञानिकों ने एक नए तारे की खोज की है? तो भारतीय तारा भौतिकी संस्थान ने एक नए तारे की खोज की है। इस तरीके के प्रश्न आप देखेंगे, वीडियो वगैरह में भी पूछा गया था कि कौन से देश के लोगों ने एक नई गैलेक्सी की खोज की है, तो इस तरीके के प्रश्न देखिए आते रहते हैं, इसीलिए हमने डाला है।
जी ट्वेंटी फिल्म फेस्टिवल का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? बहुत इंपॉर्टेंट है, नई दिल्ली में। इसके अलावा देखिए, ये इसी तरीके का एक फेस्टिवल बहुत चर्चा में था, वो पहला अंतर्राष्ट्रीय खेल फिल्म महोत्सव है। याद रखिएगा, पहला अंतर्राष्ट्रीय खेल फिल्म महोत्सव की जो मेजबानी की है वो भारत के एक शहर ने की है, वो की है कोलकाता ने। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, फिर से बता देता हूं, पहले अंतर्राष्ट्रीय खेल फिल्म महोत्सव की मेजबानी कोलकाता के द्वारा की गई है। जून में यह आयोजित हुआ था। इंग्लैंड के किस खिलाड़ी ने हाल ही में क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की है? स्टीवन फिन ने। इससे पहले मैंने आपको बताया स्टुअर्ट ब्रॉड ने भी संन्यास ले लिया है। केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने किस राज्य में ए हेल्प कार्यक्रम की शुरुआत की है जो पशुधन वगैरह से संबंधित है, लाइव स्टॉक से संबंधित है? ये मैंने कम्युनिटी में quiz भी डाला था। तो गुजरात ने भी इसकी शुरुआत की है। इससे पहले कुछ कुछ उत्तराखंड सरकार ने भी इसी तरीके की एक ऐप लॉन्च की थी, वो आप जाकर जरूर पढ़िएगा। एपटेक के प्रबंध निदेशक और सीईओ कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो अनिल पंत जी। केंद्रीय कैबिनेट ने 14,903 करोड़ रुपए के परिव्यय के साथ किस प्रोजेक्ट के विस्तार को मंजूरी दी है? तो इन्होंने डिजिटल इंडिया प्रोजेक्ट के विस्तार को मंजूरी दी है। तो यही देखिए हमारे सारे करंट अफेयर्स और एमसीक्यू आज चर्चा में थे। अगर आपको एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा, कवरेज पसंद आया होगा, तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.